एग्जाम में क्वेश्चन को देखते ही कैसे आकृति को एक से दो सेकंड में गिन के पता कर लें, उसके बारे में हम बात करते हैं। देखिए, जैसे कि अगर क्वेश्चन प्रैक्टिस सेट बनाते समय ऐसा Reasoning का क्वेश्चन आ जाए तो हम इसे तुरंत कैसे बनाएंगे। तो झट से इसे हम काउंटिंग कर ले, एक दो तीन चार पाँच छ सात आठ नौ। ऑब्वियसली इसमें नौ त्रिभुज बन गए, नौ त्रिभुज बन गए दोस्तों। तो अब करना क्या है, जब नौ त्रिभुज बन गए तो इसमें और कितने त्रिभुज बन सकते हैं इसके बारे में हम बताते हैं। देखिए, अगर हम स्पष्ट रूप से उसे देखते हैं तो यहाँ पे एक तो बड़ा सा, पहले तो नौ त्रिभुज मेरा बन ही गया। अब एक त्रिभुज जो कि बड़ा वाला है, ये बड़ा वाला त्रिभुज जो कि पूरे है, पूरे वाला त्रिभुज एक हो गया तो हो जाएगा त्रिभुज की संख्या मेरा दस, ये पूरे वाले त्रिभुज, तो नौ प्लस एक दस। अब फिर चलते हैं आगे, तो अब ये देखिए एक त्रिभुज ये रहा, ये वाले त्रिभुज एक रहे, तो एक त्रिभुज ये हो गए तो प्लस एक ग्यारह। फिर देखते हैं एक एक ये रह गए, फिर एक ये होता है दोस्तों मेरा एक ये त्रिभुज, तो ये हो गए बारह त्रिभुज। अगर फिर हम बात करें तो एक आधे से बनते हैं त्रिभुज, एक आधे से बन रहे हैं यहाँ त्रिभुज, जो कि ये आधे से है, आधे से यहाँ है ये, यानी कि चार त्रिभुज ऐसे में बन रहे हैं। दो इस साइड से, एक ये वाले हो गए और एक इस साइड से एक ये हो गए दो, और एक ये हाफ फाइव हाफ पार्ट और एक फुल पार्ट, यानी कि चार चार, तो नौ चार तेरह। तो इसमें आपको जैसे कि ऑप्शन, ऑप्शन में दिए हुए रहेंगे, इसके ऑप्शन में पच्चीस बी रहेगा ऑप्शन में तेरह, फिर सी में क्या हुए ऑप्शन है चौदह, फिर डी में क्या हुए हैं पंद्रह। तो आपको तेरह और चौदह देखने में लगेगा कि एक का अंतर है तो एक ज्यादा ही होगा। आप अक्सर हम विद्यार्थियों को देखते हैं कि इसमें गिनने से पहले वो देख लेता है कि सबसे अधिक संख्या कौन है, उसे देखते ही टिक मार देता है। तो ऐसे में आप दोस्तों एक नंबर को एग्जाम में खो देंगे। तो आप ऑब्वियसली ऐसे मतलब जस्ट ट्रिक लगाते ही त्रिभुज को काउंटिंग करके फिर कितने फिगर हो सकते हैं उसको ऑब्वियसली देख लेंगे स्पष्ट रूप से, और वो आपको एक नंबर दे जाएगा। एक नंबर से आप लाखों विद्यार्थी से आगे या पीछे कॉम्पिटिटिव एग्जाम में हो सकते हैं। इसीलिए इस बात को ख्याल रखते हुए आप एक एक नंबर को इंपॉर्टेंसी देते हुए एग्जाम में क्वेश्चन को हल करते हुए आगे निकलेंगे। फिर अब हम टाइप अगले टाइप का कि आकृति को कैसे गिने, यानी आयत हो या वर्ग हो या शंकु के शंकु के अंदर भी वर्ग या आयत हो, सो उससे संबंधित नेक्स्ट वीडियो में क्वेश्चन लेके आते हैं। तब तक के लिए thank you very much.
Hello friends, JMC class में आपका स्वागत है। हमारा लक्ष्य आपको फ्री में एजुकेशन देना है और आपको अपने लक्ष्य तक पहुंचाना है। हर कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम का टेस्ट सीरीज।